ये है एपी योगोज नेटवर और आप देख रहे हैं आखर पधरी खबरों की परताल तरह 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 खबर रोता जिले के कोचस से है जहां पिछले कई सालों से जरजर हो चुका सासारम चौसा मार्ग की मरमत की मांग को लेकर अस्थानी निताओं ने पानी भरे गड़ों में मचली मार कर बिरोध परदर्शन किया उन्होंने सासर परसासम के खिलाब जमकर नरेबाजी करते हुए जल्द से जल्द सरक के मरमत की मांग किया सरक कोचस नगर पंचायत से होकर गुजरने वाली मुख्य सरक है जो पिछले कई सालों से जजर पड़ी है जिनमें आए दिन दुरुगटना हो रही है कौंगेस महासची अकलेश तिरपाथी ने कहा कि कोचस नगर पंचायत में लूट खसूट ज्यादा हो रहा है जिसका परिणाम है कि कोचस बजार में नाला तो बना है लेकिन नाला मानक के रूप में नहीं बनने से आज़ी परशानियों की सामना करना पर रहा है कभी भी बारिस हुई तो जल निकासी नहीं हो पाती सरक का हाल बिहाल है सरक समंदर में तब्दिल हो जाता है जिसका प्रिणाम है कि आए दिन इस मार्ग पर सरक हाथ से हो रहे हैं वही गर्मी के दिनों में इस सरक पर उड़ने वाले धूल से लोग परिशान रहते हैं वही इनोंने आरोप लगाया कि यहां के अस्थानिय पतादिकारी और जन परतिनीधी इस सरक के मरमत के लेकर कभी भी गंभीर नहीं होते अब आले से नाली बना हुआ है इस नाली के नाम पर लाखो लाख रोपये लूटा गया है लेकिन एक दिन इस नाली से जननीकासी नहीं होता है हुए है कि अभिह दो रोग चार रोग, बारिष नहीं हुई है। तब उसका वह इस्थिति है। jd कहीं नाच अगर बारिष हो जाए तो पूरा सनक पूरा 6 64 मार्ग है, कोचस में तो पूरा का पूरा तो सब समुंदर बन जाता है। किसी को पता नहीं चलता है कि कि धर से गाड़ी लेकर के जाये महिलाई आती है और उनका जो टेम्पू है उसमें पलड़ जाता है मवेसी की गाड़ी उस गढड़े में पलड़ जाता है बड़ा मेनत मसकत करके लोगों ने अख्लेस वावा और मुनापा सवाण जी ने हम पर मचली मारने का और लोगों के भी संदेश देने का काम किया है किया है